जय श्री राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, सुरक्षित होंगे। दोस्तों, अगर आपके बच्चों के विवाह में भी बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं, विलंब हो रहा है, तो आज का ये उपाय आपकी सारी परेशानियां दूर कर देगा। अक्सर जो उपाय बताए जाते हैं वे जातक को स्वयं करने होते हैं अपने लिए, और आजकल के बच्चे पूजा पाठ से थोड़ा दूर ही रहते हैं, उन्हें जल्दी इन सब उपाय वगैरह पर विश्वास नहीं होता है। इसीलिए अक्सर देखा जाता है कि आप उपाय करते रहते हैं लेकिन उसका फल प्राप्त नहीं होता है, क्योंकि आपको फल तभी मिलता है जब आपको उस पूजा पर, उस ईश्वर पर विश्वास होता है जिसके लिए आप ये पूजा कर रहे हैं। इसलिए कहा जाता है कि जब भी कोई उपाय करें तो तभी करें जब आपको उस उपाय पर, उस ईश्वर पर विश्वास हो। कोई भी उपाय पूरे विश्वास के साथ ही करना चाहिए। अक्सर माता-पिता का यही सवाल होता है कि क्या हम ये उपाय कर सकते हैं, तो घबराएं नहीं। आज का ये जो उपाय है बहुत ही सिद्ध और सटीक उपाय है और इस उपाय को माता-पिता को ही करना है अपने बच्चे के विवाह हेतु। अगर बच्चे चाहें तो वे भी अपने लिए कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और जानते हैं आज का यह उपाय। इस उपाय को करने के लिए सबसे पहले आपके पास होना चाहिए एक कच्चा सूत और हल्दी, पिसी हुई हल्दी। कच्चे सूत को हल्दी में रंगकर गुरुवार के दिन क्लीम ओम नमः शिवाय, क्लीम ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते हुए सोलह परिक्रमा पीपल की करनी है। ध्यान से सुने, आपको कच्चा सूत लेना है, उसे हल्दी से रंग लेना है और इस मंत्र का क्लीम ओम नमः शिवाय जाप करते हुए गुरुवार के दिन पीपल के पेड़ की सोलह परिक्रमा करनी है। सूत को लपेटना है सोलह परिक्रमा करके उस पीपल के तने पर, और कम से कम यह उपाय आपको सात गुरुवार करना है। सात बार में ही आपको चमत्कार दिखना शुरू हो जाएगा। अगर सात बार में काम ना बने तो निराश ना हो। निराश होकर इस क्रिया को छोड़ना नहीं है, बल्कि इसे निरंतर करते रहना है। नौ, ग्यारह, पंद्रह, इक्कीस या सत्ताईस बार तक इसे करें। इस उपाय को अधिक से अधिक सत्ताईस बार करने का विधान है। ये पूजा विधि इससे आगे करने का कोई विधान नहीं है। सत्ताईस बार तक में तो आपको अनुकूल विवाह प्राप्त हो ही जाता है। जैसा आपने चाहा होता है वैसा ही, या जिससे चाहा होता है वही रिश्ता प्राप्त होता है। ये सौ प्रतिशत प्रमाणित है।
बस इस विश्वास के साथ करिएगा यह पूजा कि आपको फल मिलेगा ही मिलेगा और शीघ्र मिलेगा। ईश्वर आपकी शीघ्र सुनेंगे और आपको आपके बच्चे के लिए अनुकूल रिश्ता प्राप्त होगा। यह उपाय अनुकूल रिश्ते को प्राप्त करने हेतु या मनचाहा विवाह हेतु भी किया जाता है। अगर बच्चे स्वयं अपने लिए यह उपाय करना चाहें तो वे भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको यह उपाय समझ में आया होगा और अच्छा भी लगा होगा और आप इसे करेंगे ज़रूर। अगर आपको कुछ नहीं समझ में आया है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपकी पूरी सहायता करूंगी। जानकारी उपयोगी लगी हो, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सभी के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मनोकामना पूर्ति हेतु कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए उपाय के साथ। तब तक आप सब हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। जय श्री राधे, हर हर महादेव।